Hello students, previous lecture में जो है हम Organotin compounds जो होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो स्टडी कर रहे थे। उसमें हमने अलग अलग रिएक्शन पढ़ी थी, लाइक रीडिस्ट्रीब्यूशन थी या फिर हाइड्रोस्टेनेशन रिएक्शन, हाइड्रोस्टेनोलिसिस रिएक्शन। अब इसी में जो है एक और इसकी प्रॉपर्टी रह गई थी, इसी को कंटिन्यू करेंगे आगे। फिफ्थ जो प्रॉपर्टी है इसकी, रिएक्शन ऑफ ऑर्गेनोस्टेनिलिसिस, ऑर्गेनोस्टेनिलिन्स। अब देखो सबसे पहली बात ऑर्गेनोस्टेनिलिन्स होते क्या हैं। जैसे हमारे पास टिन है, टिन टोटल फोर बॉन्ड बनाते हैं, इस तरह का कंपाउंड होता है आर फोर एस एन। ये है आपके पास Organotin Compound. ऑर्गेनोस्टेनोलिन्स क्या होते हैं, डाइवेलेंट Organotin compounds, इनको बोलते हैं हम ऑर्गेनोस्टेनोलिन्स, ठीक है। डाइवेलेंट Organotin compounds जिसमें जो है दो आपके पास ऑर्गेनो ग्रुप्स प्रेजेंट होंगे, वो होते हैं ऑर्गेनोस्टेनिलिनिसिस। अब ये जो कंपाउंड होते हैं डाइवेलेंट Organotin Compound, are यहाँ पे फिर से वही एल्काइल हो चाहे एराइल हो कुछ भी हो, ये जो कंपाउंड होते हैं लेबाइल कंपाउंड्स होते हैं, मतलब कि काफ़ी रिएक्टिव होंगे और इनके पास जो ग्रुप है वो ईजिली जो है आगे रिएक्शन करके फर्दर किसी स्टेबल मॉलिक्यूल में जो है ये चेंज हो जाएंगे। बेसिकली जो हायर पॉलीस्टेन्स बनते हैं वो इन्हीं डाइवेलेंट Organotin Compound से जो है बनते हैं। अब देखो जैसे आपके पास ये है डाइक्लोराइड टिन है एस एन सी एल टू, इसकी हम रिएक्शन करते हैं लिथियम, ये आपके पास इसमें ग्रुप लगे हुए हैं, वही same solvent E two O zero degree temperature पे। तो इस केस में क्या होगा, दो क्लोरीन यहाँ पे लगे हुए हैं, ये दो क्लोरीन निकल के यहाँ से दो आपके पास ऑर्गेनिक ग्रुप लग जाएंगे और ये बन जाएगा आपके पास डाइवेलेंट Organotin Compound. यहाँ से lithium and chloride, lithium chloride तो निकल जाएगा, बाकी ये जो सारा ग्रुप है ये इस तरीके से लग जाएगा यहाँ पे, टोटल टू, ठीक है। तो ये जो कंपाउंड है इसको हम बोलेंगे ऑर्गेनोस्टेनिलिनिसिस, ठीक है। अब ये जो आपके पास कंपाउंड बने, ये जो कंपाउंड है ईजिली जो है लेबाइल ग्रुप होंगे और आगे जाके फर्दर जो है हायर पॉलीस्टेन्स जो है ये बनाते हैं। सिमिलर वे में एक और आपके पास कंपाउंड है S N C L two plus साथ में लिथियम का कंपाउंड एक हायर ग्रुप वाला C H two C H two C lithium S I M E three. Same reaction होगी, बस थोड़ा सा ग्रुप देख के बल्कि लग रहा है, ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ से क्लोरीन एंड यहाँ से दोनों लिथियम निकल जाएंगे और आपके पास जो है इस केस में जो कंपाउंड बनेगा साइक्लिक कंपाउंड बन जाएगा। कैसे, एस एन जो है दो बॉन्ड्स बनाएगा इस तरीके से। अब टोटल पहले यहाँ पे कार्बन नंबर काउंट करते हैं कितने कार्बन है। देखो one two three and four, total four carbon है ना, तो पहले मैं यहाँ पे फोर कार्बन्स बना लेती हूँ, first carbon, second, third and fourth.
Organotin compound divalent है, दो बॉन्ड बनाएगा, one first bond and second bond बन के टोटल चार आपके पास कार्बन थे, one two three and four. ये C H two C H two, ये दोनों हो गए C H two C H two वाले कार्बन, और यहाँ पे जो ग्रुप लगा हुआ है कार्बन, इसके पास कौन सा है, ये वाला ग्रुप लगा हुआ है। दो ग्रुप लगे हुए ना, एक ऐसे और एक ऐसे। सिमिलर वे में इस वाले कार्बन पे भी S I M E three, तो ये आपके पास बन जाएगा डाइवेलेंट Organotin कंपाउंड्स, ठीक है, और ऑर्गेनोस्टेनिलिन्स। अब ये जो कंपाउंड है रिएक्टिव कंपाउंड है, इनके अंदर जो है ईजिली इंसर्शन भी हो जाएगी और साइक्लाइजेशन जो फर्दर साइक्लाइजेशन रिएक्शन है वो भी बहुत ईजिली हो जाएगी। वो देखो कैसे, जैसे इतने बड़े ग्रुप को मैं ऐसे सीधा जनरल are लिख के चलती हूँ कि आपके पास ये कंपाउंड है, इस पे लगे हुए हैं ये दो Organotin Compound है, दो आपके पास यहाँ पे आर ग्रुप लगे हुए हैं। अब इसकी रिएक्शन करते हैं किसी और टिन कंपाउंड के साथ, सिंपली इंसर्शन हो जाएगी इस केस में, S N M E three, S N M E three और यहाँ पे दूसरे वाला अल्काइल ग्रुप इस तरीके से। ऐसे ही अगर आपके पास फिर से यही वाला कंपाउंड कोई और ग्रुप भी हो सकता है, यहाँ पे जरूर थोड़ी यही ग्रुप होगा, आर डैश और एक्स कोई भी हेलाइड है तो इस केस में भी क्या होगा, नॉर्मली इंसर्शन होगी, एक बॉन्ड पे आ जाएगा आर डैश और एक पे आ जाएगा एक्स, इस तरीके से। सिमिलर वे में ये जो है साइक्लाइजेशन भी कर लेंगे। साइक्लाइजेशन कैसे होगी, ये जैसे सपोज करो आपके पास वन टू थ्री फोर, यहाँ पे दो आपके पास मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। अब इसके साथ साइक्लाइजेशन होगी, ये tin one two three four, total four carbons लगाने हैं मुझे, one two three and four, दो इसके ऊपर आर ग्रुप पहले से प्रेजेंट है। अब ये जो बॉन्ड है यहाँ पे, नहीं, इस बॉन्ड को ना डाई इंच दिखाओ, यहाँ पे आपके पास ये बॉन्ड, तो ये फिर यहाँ पे प्रोडक्ट में इस साइड आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, ये रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। साइक्लाइजेशन हो जाएगी बेसिकली, ये वाली बॉन्ड इधर शिफ्ट होगी, ये वाली इसके ऊपर ऐसे अटैक करेगी, ये साइकिल में आ जाएगा टिन, और ये वाली बॉन्ड जो है डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो कंपाउंड है आपके पास साइक्लाइजेशन जो है शो करेंगे। अब आगे बात करें इसके बॉन्ड की, स्ट्रक्चर की, बॉन्डिंग एंड स्ट्रक्चर। अब जो आपके पास ये कंपाउंड है या तो है डाइवेलेंट कंपाउंड्स या फिर है टेट्रावेलेंट, दो तरह के आपके पास कंपाउंड है Organotin Compound, दोनों ही जो आपके पास डाइवेलेंट है या फिर टेट्रावेलेंट Organotin कंपाउंड्स हैं, इनके जो स्ट्रक्चर्स होंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है। बेसिकली अगर मैं बात करूँ डाइवेलेंट की, divalent R two S N और दो नॉर्मल आपके पास ये हेलाइड लगे हुए हैं। ये जो होगा टेट्राहेड्रल मोनोमर की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। टोटल फोर बॉन्ड्स हैं तो टेट्राहेड्रल और मोनोमरिक फॉर्म में होगा वेपर फेस में। बट ये जो कंपाउंड है इस केस में जो है आपके पास, अगर हम बात कर रहे हैं सॉलिड स्टेट के केस में, तो सॉलिड स्टेट में क्या होगा, यहाँ पे इंट्रैक्शन हो जाएगी। इंट्रैक्शन होने की वजह से क्या है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री जो है वो ऑक्टाहेड्रल में चेंज हो जाएगी। That means मैं ये कह सकती हूँ कि टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल के बीच में जो है ये आपस में इंटरमीडिएट की तरह वर्क करेगा। जैसे ये है आपके पास S N tetrahedral one two three and four, ये लगे हुए हैं आपके पास चार ग्रुप टोटल, ठीक है। अब इस केस में क्या होगा, इंट्रैक्शन जो होगी वो किसके बीच में होगी, टिन के बीच में होगी और दूसरे मॉलिक्यूल के हेलाइड के बीच में होगी। जैसे ये लगा हुआ है यहाँ पे सी एल, ये दूसरे मॉलिक्यूल का सी एन है, दूसरा मॉलिक्यूल ये आपके पास एस एन, इसका भी टेट्राहेड्रल होगा, मिथाइल और ये ऐसे। तो ये जो है इस तरीके से आपस में इंट्रैक्शन शो करेंगे। अब देखो अगर मैं बात कर रही वेपर फेस में, वेपर फेस में तो ये टेट्राहेड्रल मोनोमर के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, लेकिन अगर हम इसको जो है स्ट्रक्चर को प्रिजर्व करते हैं सॉलिड स्टेट में, और हम इसको कर सकते हैं because इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो लो होता है बेसिकली, तो यहाँ पे क्या होगा, इंटरमोलिकुलर इंट्रैक्शंस हो जाएंगे। इसमें इंटरमोलिकुलर इंट्रैक्शंस है, एक मॉलिक्यूल का टिन एटम और दूसरे मॉलिक्यूल का जो है हेलाइड मॉलिक्यूल आपके पास जो गिवन है यहाँ पे। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर जो है फिर टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल केस में जो है ऑसिलेट करेगा, इन दोनों के बीच का होगा। ये आपके पास जनरल है एस एन एक्स टू, और जो एक्स ग्रुप है यहाँ पे हेलाइड वो क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है, आयोडीन भी हो सकता है। इन तीनों के केस में बात कर रही हूँ, फ्लोरीन के केस में अभी बात नहीं कर रही। इन तीनों के केस में तो क्या होगा, दोनों के बीच में इंटरमीडिएट होगा, टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री के बीच में ऐसे इंटरेक्शन है। फिर फर्दर ये वाला जो क्लोरीन है ये किसी और मॉलिक्यूल के साथ आगे, किसी और मॉलिक्यूल में जो एस एन ग्रुप प्रेजेंट होगा उसके साथ, ऐसे इसके पास भी फर्दर तीन ग्रुप लगे होंगे, क्लोरीन, क्लोरीन एंड मिथाइल, ये इसके साथ इंटरेक्शन शो करेगा। इस तरीके से कोऑर्डिनेशन नंबर पहले कितना था, वन टू थ्री फोर, और फिर इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर है बाद में वो क्या चेंज होकर सिक्स में चेंज हो जाएगा, one two three four five, और ये वाला आगे इधर भी किसी और के साथ इंटरेक्ट हो रहा होगा, ठीक है। तो ये जो है इस तरीके से टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल के बीच में होगा इसका। लेकिन अगर मैं बात करूँ फ्लोराइड्स की, मतलब कि अगर आपके पास जो है एक्स जो है वो फ्लोरीन है, तो उस केस में क्या है एसोसिएशन ज़्यादा होगी, हाईली एसोसिएटेड। अभी तो मैं कह रही थी टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल के बीच का स्ट्रक्चर है, अब वो जो है पर्टिकुलरली ऑक्टाहेड्रल में चेंज हो जाएगा और ये जो कंपाउंड होगी इनका जो है मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होगा। जैसे एस एन दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। वहाँ पे तो हम नॉर्मल इंटरेक्शन थी डॉटेड लाइन से दिखा रहे थे, यहाँ पे प्रॉपर हाईली एसोसिएटेड मॉलिक्यूल है तो ऐसे आ जाएँगे टोटल। ये जो दो फ्लोरीन एटम है यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएँगे। सिमिलर वे में आगे ये किसी और के टिन एटम के कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ऐसे ऐसे चलती रहेगी फर्दर, ये और आगे एन हो जाएँगे टोटल। ठीक है, तो आपको जो है इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपके पास ये डाइवेलेंट Organotin Compounds है, इसके केस में अगर halide chlorine bromine and iodine में से कोई एक होता है तो उस केस में S N X interaction present होगी और जो वो कोऑर्डिनेशन ज्योमेट्री होगी टिन के अराउंड वो इंटरमीडिएट होगी between the tetrahedral and octahedral structure. But अगर हम फ्लोराइड्स की बात करें because they are highly associated और हाई मेल्टिंग पॉइंट है, तो यहाँ पे आपके पास क्या होगा, एक तरह से ब्रिज स्ट्रक्चर बनेगा। जो फ्लोरीन है वो ब्रिजिंग का वर्क कर रहा है ना दो टिन के बीच में, तो यहाँ पे जो आपके पास स्ट्रक्चर होगा ब्रिज स्ट्रक्चर होगा और यहाँ पे जो है कोऑर्डिनेशन नंबर जो इसका टिन का है वो कितना हो जाएगा टोटल सिक्स कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा। और जो मिथाइल ग्रुप है वो दोनों ट्रांसपोजिशन पे होंगे एक दूसरे की। ठीक है, मिथाइल जो आएँगे दोनों ट्रांस में आएँगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है इसका डाइवेलेंट Organotin Compound का ये। ओके, अब इसके बाद आगे बात करें, आगे बात करते हैं ट्राई Organotin हैलाइड्स की। वो तो है डाई ऑर्गेनो, अब है ट्राई Organotin ये R three S N X. इस केस में क्या होगा, इस केस में भी आपके पास टेट्राहेड्रल मोनोमर स्ट्रक्चर होगा वेपर फेस में, इन वेपर फेस। बट फिर से अगर हम बात करें सॉलिड स्टेट की, तो सॉलिड स्टेट के केस में क्या होगा, इस वाले की बात करें मिथाइल टिन एंड फ्लोराइड लगा हुआ है, यहाँ पे भी क्या होगा लीनियर पॉलीमर है और इस केस में जो इसकी ज्योमेट्री है वो चेंज हो जाएगी कोऑर्डिनेशन नंबर फाइव, जैसे पिछले में सिक्स में चेंज हुई, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री होगी। ओके, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल कैसी होगी अब ये देखो, ये आपके पास सेंटर में टिन है। बेसिकली ट्राइगोनल बाइपिरामिडल में क्या होता है कि एक तो ट्राइंगुलर फेस बना होता है और दो आपके पास पिरामिड्स होते हैं। अब इसमें तीन मिथाइल है, तीनों को मैं ट्राइंगुलर फेस पे दिखा देती हूँ ऐसे, और दो फ्लोरीन जो होंगे वो इस तरीके से। फ्लोरीन एटम because इसके पास lone pair of electrons available होते हैं तो ये वर्क करेगा एज अ ब्रिजिंग ग्रुप बीच में। अगला फ्लोरीन लगा होगा और ये फिर से ऐसे। फिर ये फ्लोरीन फर्दर आगे किसी और टिन मॉलिक्यूल के साथ, तो ऐसे जो है इस तरीके से कोऑर्डिनेशन नंबर इसका इंक्रीज हो जाएगा और ये चलता रहेगा ऐसे। ये होगा आपके पास। ऐसे ही अगर हम क्लोराइड्स की बात करें, यहाँ पे हम फ्लोराइड लेके चले, सिमिलर स्ट्रक्चर जो है क्लोराइड्स के केस में भी होगा। सिमिलर वे में अगर आपके पास जो कंपाउंड है वो है ट्राई मिथाइल टिन थायोसाइनेट आ जाए, इस वाले ग्रुप की जगह हैलाइड की जगह थायोसाइनेट आ जाए, तो सेम इसी तरीके से एसोसिएटेड स्ट्रक्चर होगा, फाइव कोऑर्डिनेटेड कंपाउंड होगा। बस यहाँ पे फ्लोरीन ब्रिज का वर्क कर रहा है, यहाँ पे एस सी एन वाला जो ग्रुप है ये ब्रिजिंग का वर्क करेगा। लेकिन अगर आपके पास जो स्ट्रक्चर है वो है ट्राईफिनाइल टिन क्लोराइड स्ट्रक्चर है, यहाँ पे एल्काइल ग्रुप जो है एराइल चेंज हो गया, इसका साइज चेंज हो गया, तो ये जो स्ट्रक्चर होगा आपके पास ये नॉर्मली मोनोमेरिक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। ये आपके पास एक जगह पे क्लोरीन लगा हुआ है, बाकी दो पे फिनाइल रिंग, ऐसे इधर ये होगा इसका मोनोमेरिक स्ट्रक्चर। ओके, तो ये थी इसकी स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग। अब आगे बात करते हैं Organotin compounds की एप्लीकेशंस की। अब देखो जो आपके पास ये Organotin compounds है, बेसिकली सबसे ज़्यादा जो यूज़ होते हैं ये इन एग्रीकल्चर में यूज़ होते हैं। एग्रीकल्चर में कैसे, एज अ फंगीसाइड है, या फिर मैं बात करूँ बैक्टीरियोसाइडल इनका एक्शन होता है, उसके अगेंस्ट वर्क करेंगे, ठीक है। एंटीफीडेंट्स हैं, फंगीसाइड्स हैं, उसमें जो है बेसिकली इनके कंपाउंड यूज़ होते हैं, जैसे कि ये आपके पास ट्राईफिनाइल टिन हैलाइड जो कंपाउंड है, ये वाला कंपाउंड यूज़ होता है as a fungicides. Similar way में एंटीफीडेंट्स की तरह यूज़ होते हैं ये, और Organotin compounds वुड प्रिजर्वेटिव्स में भी यूज़ होते हैं, यूज्ड एज वुड प्रिजर्वेटिव। और इनका जो एक्शन होता है वो बेसिकली अगर आपके पास जैसे तीन ग्रुप लगे हुए हैं ऑर्गेनो, ये है आपके पास ट्राइल Organotin Compound है, इसकी सबसे ज़्यादा होगी, then four की, फोर की एंड टू की ऑलमोस्ट सिमिलर होती है दोनों की एक्टिविटी, और लास्ट में आता है मोनोमरिक, ठीक है। नेक्स्ट बात करूं Organotin Compound जो है मेडिसिन्स में भी यूज़ होते हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में।
बेसिकली ये जो ड्रग्स की फॉर्म में यूज़ होंगे एज एंटी कैंसर ड्रग्स। जो एंटी कैंसर ड्रग्स मतलब कि जो ट्यूमर सेल बेसिकली कैंसर केस में क्या होता है, ट्यूमर सेल जो होते हैं उनकी जो ग्रोथ है उसको जो है ये इनहिबिट कर देंगे। ये जो कंपाउंड है आपके पास R two S N X two, इसका जो है नॉन पॉइजनस एक्शन होता है, जिसकी वजह से ये जो है जो ट्यूमर सेल्स है उनकी जो ग्रोथ है उस ग्रोथ को जो है स्टॉप कर देंगे। इसलिए जो है ये आपके पास यूज़ होते हैं as a anti tumour drugs and anti cancer drugs. Okay, next बात करूँ पीवीसीज जो होते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड्स, उनमें ये कंपाउंड यूज़ होते हैं as heat and voltage light stabiliser. Homogeneous catalysis में एज अ कैटलिस्ट वर्क करेंगे। जो पॉलीमराइजेशन रिएक्शंस होती हैं, आप आगे आके हायर क्लासेस में पढ़ते हैं, आपके पास एक कंपाउंड्स होते हैं पॉलीयूरेथीन्स, इनकी जो है पॉलीमराइजेशन करने के लिए कैटलिस्ट यूज़ होते हैं Organotin compounds. ठीक है, सिमिलर वे में काफ़ी सारे इनकी यूजेस है, as a water repellent use होते हैं, टेक्सटाइल ट्रीटमेंट में यूज़ होते हैं, वाटर ट्रीटमेंट में, वाटर रिपेलेंट में सॉरी। तो ये इनकी बेसिक से यूज़ है, कोई भी थ्री एंड फोर यूजेस है देख के मेन मेन से इसमें से लर्न कर लेना। ओके, तो ये था आपके पास Organotin Compound, यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब जो लास्ट आपको कंपाउंड पढ़ना है वो है Organomercury compound. यहाँ पे बेसिकली वैसे तो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बहुत सारे हैं, सारे हो जाएंगे, पर आपके सिलेबस में जो है पर्टिकुलरली फोर ही हैं। ऑर्गेनो लिथियम हुआ, उसके बाद जो हमने पढ़ा था ऑर्गेनो एल्यूमिनियम कंपाउंड, फिर आता है ऑर्गेनो टिन और last one is organo mercury. आपके बुक में वैसे टाइटेनियम वगैरह भी गिवन है, ऑर्गेनो टाइटेनियम, क्रोमियम वगैरह, वो सभी आपके अभी सिलेबस में नहीं है, वो आगे जाके आप एमएससी लेवल पे पढ़ते हो। अब देखो ये जो Organomercury compound बेसिकली होते हैं हमारे पास काफ़ी लार्ज नंबर दो टाइप्स के इसमें होंगे, एक तो होगी मोनोमरिक और एक होगी dimeric, H G dimeric and monomeric की फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे बेसिकली। ठीक है, अब ये जो कंपाउंड्स होते हैं इनकी इतनी ज़्यादा रिएक्टिविटी नहीं होती, तो एयर एंड वाटर का इनके ऊपर एज सच कोई डायरेक्ट इफेक्ट जो है वो नहीं होता। ओके, तो अब आगे बात करते हैं इनकी प्रिपरेशन की। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट वाइड मेथड्स हैं इनको प्रिपेयर करने के लिए। सबसे फर्स्ट अगर मैं बात करूँ मेथड की, आपके पास एल्काइल हैलाइड है, उसकी डायरेक्ट रिएक्शन कर दो मरकरी मेटल के साथ, यहाँ से आपके पास बन जाएगा।
plus H G X two. Balance करने के लिए दोनों जगह पे आगे टू टू लगा दोगे, ये आपके पास बन जाएगा डायमरी कंपाउंड। ठीक है, सिमिलर वे में जो है हमने हेलाइड यूज़ करा, इसके बाद जो है मरकरी यूज़ कर रहे थे, मरकरी की जगह हम यहाँ पे अमलगम भी यूज़ कर सकते हैं। डायरेक्ट मरकरी अगर ना यूज़ करनी है तो इसका अमलगम यूज़ करेंगे, उससे भी बन जाएगा ये इस तरीके से। क्लियर। और सेकंड मेथड इसको बनाने का कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, बाकी जो हमने और ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स बनाए हैं वन बाय वन, उनकी हेल्प से जो है हम Organomercury compound बनाएंगे। कैसे कि आपके पास जो है जैसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है आर एम जी एक्स, इसकी रिएक्शन कर दोगे मरकरी क्लोराइड के साथ तो इससे भी बन जाएगा monomeric compound plus M G वहाँ से एक्स एंड सी एल। इस मोनोमरिक बना है, अगर डायमरिक बनाना है दोबारा से इसकी रिएक्शन कर दो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वन मॉलिक्यूल और लेके उसका, तो यहाँ से बन जाएगा डायमरिक कंपाउंड। ठीक है, यहाँ पे हमने यूज़ किया था ऑर्गेनो मैग्नीशियम कंपाउंड, ऐसे ही हम ऑर्गेनो लिथियम कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हैं इसकी सिंथेसिस के लिए। R L I plus H G C L two, दोनों की आपस में रिएक्शन होगी, यहाँ से आपके पास बन जाएगा एच जी सी एल। एक लगा, फिर से दोबारा से रिएक्शन कर दो एक और कंपाउंड के साथ, are to H G, ये बन जाएगा। ऐसे ही ऑर्गेनो एल्यूमिनियम कंपाउंड के साथ भी plus H G C L two plus N A C L, यहाँ से बन जाएगा R two H G plus N A A L C L four. तो इस तरीके से बाकी जो हमारे पास ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स हैं उनसे भी जो है हम ऑर्गेनो मर्करी कंपाउंड्स का जो है सिंथेसाइज कर सकते हैं। <coughs> ओके, अगर आपको जो है जैसे डायमरी कंपाउंड है उसे कन्वर्ट करना है मोनोमरिक कंपाउंड में, डायमरी के आपके पास ये, इसकी रिएक्शन कर दो मरकरी हैलाइड के साथ, तो यहाँ से आपके पास आ जाएंगे मोनोमरिक कंपाउंड। ऐसे बना सकते हैं। नेक्स्ट मेथड आता है आपके पास बनाने का, मोनो सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड है, इसकी रिएक्शन कर दें अगर हम मेटल के साथ, सोडियम मेटल के साथ रिएक्शन कर दें तो यहाँ से भी आपके पास कंपाउंड बन जाएगा। टू मॉलिक्यूल टोटल यूज़ करोगे प्लस एन ए एक्स, यहाँ भी टू आ जाएगा और एक मरकरी बच जाएगा, वो आ जाएगा ऐसे एच जी।
तो डाई सब्सटीट्यूटेड Organomercury compound जो बनाने हैं उसके जो है बेसिकली हम रिडक्शन कर देंगे ऑर्गेनो मरकरी हैलाइड की, मोनोमरिक वाले की जो है सोडियम के साथ रिडक्शन कर देंगे, उससे जो आपके पास डायमरिक कंपाउंड बन जाएगा। ठीक है, सोडियम की जगह हम और कुछ भी यूज़ कर सकते हैं रिड्यूसिंग, जिससे रिडक्शन इसकी हो जाए। बेसिकली कॉपर यूज़ कर लो या फिर अल्कली मेटल वगैरह कुछ भी यूज़ कर लो। सबसे सिंपल जो है इसमें कॉपर है, इसके रिएक्शन रिडक्शन कर लोगे तो ईजिली जो है वो रिड्यूस्ड हो जाएगा। नेक्स्ट जो मेथड है डाइजोनियम सोल्ट से। डाइजोनियम सोल्ट क्या होते हैं? बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड ना, एन टू पॉजिटिव ए आ रहा है ये, N two positive C L negative, इसकी रिडक्शन कर दो, मरकरी के साथ इसकी रिएक्शन करेंगे, A R H G C L aryl organo mercury compound बन जाएगा प्लस एन टू। तो इस तरीके से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वो डाइजोनियम सोल्ट की हेल्प से भी जो है हम इसको सिंथेसाइज कर सकते हैं। करना क्या है, डाइजोनियम सोल्ट लिया, उसकी रिएक्शन कर देंगे मरकरी एलिमेंट के साथ, मरकरी मेटल के साथ, सीधा क्या होगा उसमें Organomercury compound जो है आपके पास सिंथेसाइज हो जाएगा। तो इस तरीके से काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं जिससे जो है हम Organomercury compound जो है सिंथेसाइज कर सकते हैं। एक आपके पास मर्क्यूरेशन रिएक्शन होती है, उससे भी डायरेक्ट सिंथेसिस हो सकती है। होगा क्या, और ये आपके पास नॉर्मल एल्केन है, इसकी रिएक्शन करोगे मरकरी डाइहेलाइड के साथ, हाइड्रोजन जो है हेलाइड के साथ रिप्लेस हो जाएगी प्लस एच एक्स, या फिर इसकी जगह पे आप एसीटेट वाला कंपाउंड भी यूज़ करते, ज़रूरी नहीं है कि ये यूज़ करना, यहाँ से भी बन जाएगा plus A C O H, acetic acid यहाँ पे निकल जाएगा बाहर, यहाँ से भी बन जाएगा। नेक्स्ट मेथड आता है डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। आपके पास कंपाउंड है ये, यहाँ पे डी डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन हो जाएगी, सी ओ टू रिमूव हो जाएगा, ये इधर ऐसे इधर से ये इधर, ये वाली बॉन्ड इधर, आपके पास ये बन जाएगा एच जी। दो नेगेटिव चार्ज है, एक इसको ले लेगा एक इसको ले लेगा, C six H five two plus एक सी ओ टू मॉलिक्यूल यहाँ से और एक सी ओ टू मॉलिक्यूल यहाँ से, दो C O two molecules remove हो जाएँगे। तो इस तरीके से भी हम इसको बना सकते हैं सिंपल। ठीक है, अगर हमें जो है जैसे हम ये बना रहे हैं सेम सेम ग्रुप है, अगर हमें अन डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स लगाने हैं, मतलब कि दो मॉलिक्यूल की अलग से रिएक्शन कर देखा है आपके पास ये are to H three और अगला मैंने कोई और ग्रुप ले लिया, इसको डैश के साथ रिप्लेस कर दिया, तो ये रिएक्शन भी होके बन जाएगा आपके पास। ये आ जाएँगे टू मॉलिक्यूल्स, मतलब कि अनसिमेट्रिकली सब्सटीट्यूटेड अगर हमें डाई ऑर्गेनो मरकरी डेरिवेटिव बनाना है तो उसको जो है हम इस तरीके से जो है बना सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स लेके।
ऐसे ही अगर कोई डबल बॉन्डेड या ट्रिपल बॉन्डेड बनाना हो एल्कीन्स या फिर एल्काइंस, जैसे ये है, इसकी रिएक्शन करेंगे इनऑर्गेनिक कॉम्प्लेक्स के साथ H G I four and base use कर लेंगे के ओ एच, तो यहाँ पे भी जो है ये एसिटाइलिनिक डेरिवेटिव बन जाएगा इसका, प्लस ये तो इसके साथ लग एच जी वाला ग्रुप तो है जो इसके साथ लग गया, यहाँ पे क्या बचा के और आई बचा, पोटेशियम आयोडाइड, यहाँ पे भी के है एंड वाटर। बाद में इस रिएक्शन को बैलेंस कर लो, टू यहाँ पे है, यहाँ पे भी टू आ जाएंगे। अच्छा पोटेशियम आपके पास कितने हैं, दो यहाँ पे हैं, two four K I and H two आ जाएगा आपके पास, two molecules of H two. तो इस तरीके से जो है डिफरेंट डिफरेंट मेथड है, कोई भी मेथड यूज़ करके जो है हम ईजिली जो है बना सकते हैं। इतनी ज़्यादा हाईली रिएक्टिव नेचर के भी नहीं होते कि एकदम से रिएक्ट कर जाएंगे, तो आपके पास जो है नॉर्मल रिएक्शन जो है इस केस में हो जाएगी। अब आगे बात करते हैं इनकी प्रॉपर्टीज़ की। जो आपके पास ये मोनोमरिक कंपाउंड है बेसिकली क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं, लेकिन अगर मैं डायमरिक की बात करूँ ये लिक्विड्स है। ये तो होगा आपके पास क्रिस्टलाइन सॉलिड। डायमरिक जो कंपाउंड है टॉक्सिक्स होते हैं, लिक्विड भी जो है टॉक्सिक लिक्विड्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, या फिर कहूँ लो बॉइलिंग सॉलिड, ईजिली जो है बॉयल हो जाएंगे। कुछ टॉक्सिक लिक्विड्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, कुछ जो है यहाँ पे लो बॉइलिंग सॉलिड्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। बेसिकली ऑर्गेनिक ग्रुप जो है यहाँ पे कार्बन लगा हुआ है और जो मरकरी है, कार्बन एंड मरकरी की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो ऑलमोस्ट सेम होती है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। तो अगर दोनों एटम्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में ज़्यादा डिफरेंस है तो बॉन्ड जो है हमारे पास पोलर होती है, आयनिक बॉन्ड फॉर्म होती है। तो यहाँ पे जो मेनली बॉन्डिंग होगी इनके बीच की वो कैसी होगी, कोवलेंट बॉन्डिंग होगी। ओके, अब आगे नेक्स्ट, ये जो Organomercury compounds होते हैं इतने ज़्यादा स्टेबल नहीं होते। अगर मैं बात करूँ आपके पास ये जो C S three two H G है, सिर्फ यही एक ऐसा कंपाउंड है कि जो थोड़ा सा जो है स्टेबल है, अदरवाइज बाकी और जो जितने भी Organomercury compounds होते हैं इवन उसमें क्या होगा कि ईजिली डिकम्पोज हो जाएंगे और मरकरी अलग आ जाएगी और हाइड्रोकार्बन पार्ट जो है अलग से मिल जाएगा रूम टेम्परेचर पे ही। और लाइट के लिए भी बहुत सेंसिटिव होते हैं, अगर यही कंपाउंड है यूवी लाइट इसके ऊपर फॉल होगी तो ये भी क्या होगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो इसके जो कंपाउंड्स हैं सिर्फ उसमें आपने देखा भी होगा जब हम स्टार्टिंग में डिस्कस करते हैं मेनली जो मरकरी का कंपाउंड आता है वो यही यूज़ होता है सबसे ज़्यादा, डाई मिथाइल मरकरी, because ये इकलौता कंपाउंड ऐसा है कि जो <clears throat> डिकम्पोज नहीं होता रूम टेम्परेचर पे। बाकी सभी तो जो है उनको आइसोलेट करना ही मुश्किल है क्योंकि वो थर्मली अनस्टेबल होते हैं कंपाउंड्स। और ये भी लाइट सेंसिटिव है, अगर इसके ऊपर लाइट फॉल कराएंगे तो ये भी क्या डिस्ट्रॉय हो जाएगा हमारे पास कंपाउंड, ठीक है। और बाकी अगर हम बात करूँ, जैसे मैंने स्टार्टिंग बताया था कि अनरिएक्टिव नेचर है, तो एयर एंड मॉइस्चर वाटर जो प्रेजेंट है उसके उसमें क्या होंगे, इनर्ट नेचर के होंगे। <coughs> डाई जो आपके पास ये कंपाउंड है एल्काइल और एराइल जो कंपाउंड्स हैं और ज़्यादा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स के हेलाइड के साथ जो है कंबाइन हो जाएंगे। ये देखो जैसे ये है आपके पास डाइफिनाइल मरकरी कंपाउंड है, इसकी रिएक्शन कर दो S N C L four के साथ, तो ये बना देगा C six H five H G C L plus monomeric भी बना देगा और डायमरिक भी बना देगा। इस तरीके से कंपाउंड आपके पास बन जाएंगे। ऐसे ही बोरोन ट्राइक्लोराइड के साथ इसकी रिएक्शन कर देंगे H G C L two plus इसके दो मॉलिक्यूल्स उसके साथ वहाँ पे आ जाएंगे C six H five B C L two. ठीक है, तो ये जो है हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के हेलाइड के साथ कंबाइन होकर जो है एक अलग ही नवे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जो है वो फॉर्म कर देंगे। अब आगे आते हैं इसके स्ट्रक्चर पे। दोनों ही, चाहे आपके पास मोनोमरिक है या फिर जो डायमरिक वाला स्ट्रक्चर है, लीनियर यूनिट से बने होंगे, because यहाँ पे जो मरकरी है, मरकरी की एसपी हाइब्रिडाइजेशन होती है। एसपी हाइब्रिडाइजेशन है तो नॉर्मल जो है यहाँ पे दो ही बॉन्ड होंगे तो लीनियर स्ट्रक्चर होगा। किसी किसी केस में जो है यहाँ पे पॉलीमराइजेशन हो जाती है। जैसे आपके पास एक कंपाउंड है मरकरी का, दोनों साइड पे लगे हुए ये, ठीक है, और ट्राइमर की फॉर्म में भी जैसे करते हैं, सिर्फ कि मरकरी जो है उस एटम के लोग जो है लीनियरिटी रहनी चाहिए, वो एटम जो है लीनियर की फॉर्म में रहना चाहिए, इसीलिए जो है डायमर ट्राइमर की फॉर्म में जो है एडजस्ट कर सकते हैं। अदरवाइज जो मोस्टली स्ट्रक्चर इसके होते हैं वो मोनोमरिक फॉर्म में ही होंगे। जैसे ट्राइमरिक स्ट्रक्चर भी ऐसे सिर्फ लीनियर रहे ताकि ये मॉलिक्यूल इस वजह से फॉर्म करते हैं। इसको आपस में ज्वाइन कर दो, ये आपके पास हो जाएगा स्ट्रक्चर। ठीक है, तो ट्राइमर के फॉर्म में भी एडजस्ट कर देंगे, डाइमर के फॉर्म में एडजस्ट कर देंगे, जस्ट एज कि उसकी जो लीनियरिटी है, एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, वो क्या हो, मेंटेन रहे। ओके, अब आगे बात करें इसकी एप्लीकेशंस की।
अब देखो, और मरकरी कंपाउंड जो होते हैं बेसिकली चाहे वो ऑर्गेनिक में हम बात करें, inorganic chemistry में बात करें, टॉक्सिक नेचर के होते हैं। बेसिकली किसी भी, चाहे एक्वेटिक स्पीशीज़ है, ह्यूमन बींग्स है, हर किसी के लिए जो है इनका जो नेचर होता है वो टॉक्सिक होते हैं। अगर हम इन्हें जो है इनहेल कर लेते हैं तो इससे जो है ब्रेन डैमेज या फिर लंग डैमेज है, ट्यूमर है, ये सभी जो प्रॉब्लम्स होती है वो बेसिकली मरकरी कंपाउंड्स की वजह से ही होती है। अब जो है ये यूज़ होते हैं फिर भी एज एन एंटीसेप्टिक्स, फंगीसाइड्स की फॉर्म में, हर्बिसाइड्स की फॉर्म में। एक आपके पास कंपाउंड होता है इसका, जैसे मरथायोलेट, ऐसी एक कंपाउंड आता है मेटाफोर। ये बेसिकली ड्रग्स के नेम है जो यूज़ होते हैं एज एन एंटीसेप्टिक्स हैं या फिर फंगीसाइड्स वगैरह यूज़ है। ये जो मरथाइलेट कंपाउंड आपकी एज अ एंटीसेप्टिक यूज़ होता है, सिमिलर में ये वाला कंपाउंड भी जो है एक्सटर्नली मतलब कि इनको यूज़ कर सकते हैं, इनहेल नहीं कर सकते इन कंपाउंड्स को। ओके, और मैं बात करूँ डायमिथाइल मरकरी की, ये यूज़ होता है फ्री उसमें क्रॉप्स में यूज़ होता है, फंगी के अटैक को डिस्ट्रॉय करने के लिए जो है हम यूज़ करते हैं सीड्स में, मतलब कि जो डायमिथाइल मरकरी है सीड्स को जो है इसके साथ ट्रीट कराते हैं ताकि उसमें जो है वो फंगस वाली प्रॉब्लम ना हो। और जो आपके पास एक और कंपाउंड है मरकरी का, सिलेक्टेड कंपाउंड है जो यूज हो रहे हैं, फिनाइल मरकरी एसीटेट, ये भी एज अ फंगस ही यूज़ होता है फ्रूट्स के लिए या फिर लीव्स के लिए। अगर जो लीव्स हैं प्लांट के और जो फ्रूट है उसमें कोई फंगस डिजीज़ हो जाए तो उसके अगेंस्ट जो है ये वाला जो कंपाउंड है मरकरी का फिनाइल मरकरी एसीटेट, ये यूज़ होता है। ठीक है, तो बस यही इनके एक दो सिलेक्टेड कंपाउंड्स हैं, मर्थाइलेट हुआ, मेटाफोर हुआ या फिर डायमिथाइल मरकरी है, फिनाइल मरकरी एसोसिएट एसीटेट है, यही जो कंपाउंड्स हैं इनके दो तीन एप्लीकेशंस हैं जो यूज़ होते हैं। अदरवाइज़ कोई भी लाइफ फॉर्म हो उसके लिए जो मरकरी कंपाउंड्स होते हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक हो inorganic हो, अगर वो इनहेल कर ले तो वो जो है प्रॉब्लम ही क्रिएट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो आपके कंपाउंड है ये वाला Organomercury compound, ये भी कंप्लीट होते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम इससे आगे प्रोसीड करेंगे। Thank you everyone.